तेज़ी या रफ्तार किसे नहीं पसंद है? जैसे इंसानों में नए जनरेशन के लोग पुरानी जनरेशन से अधिक एडवांस और तेज़ होते हैं, ठीक उसी तरीके से किसी भी प्रोडक्ट या सर्विसेज में जनरेशन ऐड होने या फिर जनरेशन के लॉन्च होने का मतलब क्वालिटी और स्पीड में मल्टीपल टाइम इंक्रीमेंट होता है। तो आज के एक्सपर्ट गाइडेंस वीडियो क्लासेस में हम 5G यानी कि फिफ्थ जनरेशन ऑफ नेटवर्क के बारे में डिस्कस करेंगे। ये कोई नया टॉपिक तो नहीं है, लेकिन इस वीडियो में I am sure आपको फर्स्ट जनरेशन से लेके फिफ्थ जनरेशन तक का कंप्लीट ओवरहॉल मिलेगा। इस वीडियो में आप नेटवर्क के सारे जनरेशन के टाइमलाइन के साथ ही इनकी फंक्शनिंग और रिलेटेड टेक्नोलॉजिकल टर्म्स जैसे कि बैंडविड्थ, स्पेक्ट्रम, ब्रॉडबैंड, एलटीई आदि की भी जानकारी मिलेगी। तो सबसे पहले हम 5G technology discuss क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे का रीज़न जान लेते हैं। दूरसंचार विभाग that is department of telecommunication ने भारत सरकार के सहयोग से शिक्षाविदों और उद्योग हितकारों के साथ मिलकर टेलीकम्युनिकेशन कार्यक्रम 5G हैकाथॉन शुरू किया है। 5G हैकाथॉन का उद्देश्य देश में 5G प्रौद्योगिकी के अनुकूल समाधानों की पहचान करने तथा उन्हें बढ़ावा देने के लिए केंद्रित अत्याधुनिक विचारों को लिस्टिंग करना, जिन्हें व्यवहारिक 5G उत्पादों और समाधानों में परिवर्तित किया जा सके। हैकाथॉन कार्यक्रम तीन चरणों में होगा। इस कार्यक्रम का समापन 16 अक्टूबर 2020 को इंडिया मोबाइल कांग्रेस के एक भव्य समारोह में होना था। Now it might extend due to corona and let's see when it's going to end. और 5G डिस्कस करने का दूसरा रीज़न है कि यूके में एक बहुत बड़ा अफवाह फैल गया है कि कोरोना वायरस जैसी महामारी 5G इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण पनप रही है। इसके बाद वहाँ के लोग 5G टावर्स को आग के हवाले कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर दावा किया जा रहा है कि covid 19 का कारण 5G है और वुहान में ये महामारी इसलिए फैली क्योंकि वहाँ हाल ही में 5G नेटवर्क की शुरुआत की गई थी। जिन अन्य इलाकों में 5G शुरू हुआ वहाँ भी इस महामारी का प्रकोप फैल रहा है। ये ऐसे लोग हैं जो जी रहे हैं ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के इन्फॉर्मेशन एज में, लेकिन बिहेव ऐसे करते हैं as if they are from past ages. अब हम आते हैं अपने आज के टॉपिक पे 5G नेटवर्क टेक्नोलॉजी और जानते हैं आखिर ये है क्या। अगर हम पिछले कुछ वर्षों को देखें तब हम ये जान पाएंगे कि प्रति 10 वर्ष में मोबाइल टेक्नोलॉजी के फील्ड में एक नए जनरेशन की बढ़ोतरी हो रही है। जैसे कि शुरुआत होती है फर्स्ट जनरेशन से ईयर 1980s में, then comes the second generation in 1990s, फिर आता है थर्ड जनरेशन ईयर 2000s में, देन आता है फोर्थ जनरेशन 2010 में, और अब फिफ्थ जनरेशन के बारी है जो कि 2020s में डिस्कवर हो रही है। हम धीरे-धीरे ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड और स्मार्टर टेक्नोलॉजी की ओर रुख कर रहे हैं। अब हम एक एक करके मोबाइल टेक्नोलॉजी के सारे जनरेशन को ब्रीफ में देख लेते हैं। तो सबसे पहले लॉन्च होता है 1G, जो कि 1980s में हुआ, जो कि पहले बता चुका हूँ। ये एनालॉग रेडियो सिग्नल्स को ही सपोर्ट करता था और इससे सिर्फ वॉइस कॉल होती है। Then second generation in 1990s, जिसमें डिजिटल ऑडियो सिग्नल यूज़ करके वॉइस और डेटा ट्रांसमिट होता था 64 kbps के स्पीड के साथ।
अब ये बैंडविड्थ आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है तो घबराइए नहीं, आगे मैं बैंडविड्थ बता दूंगा। देन थर्ड जनरेशन लॉन्च होता है टू थाउजेंड्स में। उसका स्पीड एक एम बी पी एस से दो एम बी पी एस होता है और टेलीफोनिक सिग्नल के साथ साथ वॉइस और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी इनेबल होता था। देन फोर्थ जनरेशन अभी जो हम यूज़ कर रहे हैं, इसका स्पीड हंड्रेड एम बी पी एस से वन जी बी पी एस तक रहता है और थ्री डी वर्चुअल रियलिटी को भी सपोर्ट करता है। And now the latest technology which is going to come is five G technology with minimum speed of one G B P S. अभी तक के डिस्कशन में कुछ टेक्निकल टर्म्स आए जिनको मैं पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहला टर्म जो आया है वो है बैंडविड्थ। ये बहुत ही सिंपल है। इसके डेफिनेशन के according it describes the maximum data transfer rate of a network of internet connection. It measures how much data can be sent over a specific connection in given amount of time. मतलब कि एक फिक्स पीरियड ऑफ टाइम में एक स्पेसिफिक रेट या स्पीड से जितना डेटा ट्रांसफ़र हो सकता है वही उस पर्टिकुलर नेटवर्क का बैंडविड्थ होगा। नहीं समझ में आया? इसको थोड़ा सिंपल करते हैं और आसान कर देता हूँ। मान लीजिए आपके पास दो पाइप है, एक पतला है, एक थोड़ा मोटा है। अब हमें एक बाल्टी भरनी है तो दोनों पाइप में से कौन सा पाइप जल्दी बाल्टी भरेगा? यहाँ पानी का सोर्स बहुत है तो वो फैक्टर कंसिडर करने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे टैप में तो उतना ही पानी आ रहा है, चाहे दो पाइप लगा दीजिए, बाल्टी तो एक ही स्पीड से भरेगी। तो यहाँ पर सोर्स बहुत है, उसको कंसिडर करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सब देखते हुए ऑब्वियस सी बात है कि मोटे पाइप से बाल्टी जल्दी भरेगा। So friends, what is the conclusion? अगर हम पाइप के थिकनेस को बैंडविड्थ से कंपेयर करें तो आई होप पिक्चर थोड़ा क्लियर हो रहा होगा कि bandwidth means the area from which data is transferred. Now second term K B P S and M B P S, इसके फुल फॉर्म आप जानते ही हैं, kilobytes per second and megabytes per second, जो कि डेटा के स्पीड को मेजर करता है। It's a kind of unit. तो फिर आगे हम देखते हैं 5G technology पे, वापस आते हैं इसके टॉपिक पे और देखते हैं 5G काम कैसे करता है। तो वायरलेस नेटवर्क में मुख्य रूप से सेल साइट्स होते हैं जिन्हें सेक्टर्स में डिवाइड किया गया होता है, जो कि रेडियो वेव के माध्यम से डेटा सेंड करते हैं। यह कहना गलत नहीं होगा कि fourth generation long term evolution wireless technology ने ही फाइव जनरेशन का फाउंडेशन तैयार किया है। अगर हम बात करें बेनिफिट्स की तो बहुत ही कॉमन है और अंडरस्टूड है कि अगर स्पीड हाई होगा तो हम जो भी मूवी डाउनलोड करते हैं दो तीन मिनट लगता है, कुछ सेकंड्स में डाउनलोड हो जाएगा, हमारे काम करने का स्पीड बढ़ जाएगा, as internet speed would be high and our efficiency will increase. Telecommunication में आप स्पेक्ट्रम शब्द कई बार सुना होगा, अगर इसका मतलब आपको पता है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं पता है keep watching the video, you will come to know what spectrum is. Spectrum का नाम सुनते ही हमारे मन में सबसे पहले जो ख्याल आता है वो है टू जी स्पेक्ट्रम घोटाले की, जिसे मीडिया ने बहुत ज़्यादा हाइप किया हुआ है। तो ये स्पेक्ट्रम है क्या? आपने जूनियर क्लासेस के फिजिक्स बुक्स में या फिर फिजिक्स सब्जेक्ट में पढ़ा होगा विबग्योर के बारे में कि हमारे सन रेज आती हैं जो कि अगर हम प्रिज्म के थ्रू पास करें तो वो सेवन कलर्स में डिफ्रेंशिएट हो जाती हैं, जिसकी अलग अलग इंटेंसिटी होती है। अब इसको स्केल में डिवाइड कर देते हैं जिसमें अलग अलग कलर्स होते हैं, उनकी अलग अलग फ्रीक्वेंसी होती हैं। उसी तरीके से कुछ रेज होती हैं जो कि विजिबल ही नहीं होती हैं, जैसे कि इंफ्रारेड होता है, एक्सरे होता है, अल्फा, बीटा, गामा और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन।
तो ये पूरा जो स्केल होता है इसी को हम स्पेक्ट्रम कहते हैं। अब इन्हीं स्पेक्ट्रम में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का पार्ट है, इन्हीं पार्ट का ऑक्शन होता है हमारे कंपनीज में। कंपनी जैसे कि एयरटेल हो गया, वोडाफोन हो गया, आइडिया हो गया, ये सब परचेस करती हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। अब ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन काम कैसे करता है? ये हमारे अर्थ के चारों तरफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन फैले होते हैं। अब अलग अलग रेंज के अलग अलग रेडिएशंस होते हैं जिनके हेल्प से हम अपने सिग्नल्स ट्रांसमिट करते हैं। जैसे आप रेडियो सुनते हैं 93.5, 92.7, अलग-अलग वो फ्रीक्वेंसीज होती हैं उन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस की जिसके हेल्प से सिग्नल्स ट्रांसमिट होते हैं। अब इसको थोड़ा इजी वे में समझने के लिए आप एक अनियन का एग्जांपल ले लीजिए। मान लीजिए कोर में हमारा अर्थ है और उसके चारों तरफ अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज की रेडिएशंस ट्रांसमिट हो रही हैं। तो एक लेयर का फ्रीक्वेंसी कुछ होगा, फिर दूसरा लेयर होगा उसका फ्रीक्वेंसी थोड़ा अलग होगा, तीसरा लेयर होगा उसका फ्रीक्वेंसी कुछ अलग होगा। तो अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज पे अलग-अलग काइंड्स की एनर्जीज ट्रांसमिट होती है जिसके हेल्प से हम ऑडियो या फिर वीडियो सिग्नल्स सेंड करते हैं। तो यही होता है हमारा स्पेक्ट्रम जो कि सेल किया जाता है गवर्नमेंट्स के थ्रू, क्योंकि गवर्नमेंट्स इसको अपनी प्रॉपर्टी मानती हैं जिसको अलग-अलग कंपनीज को वो सेल करती हैं और वो कंपनीज उन अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज़ के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस का यूज़ करके अपने टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क को स्ट्रॉन्ग करती हैं और हम उनको यूज़ करके बात कर सकते हैं, वीडियो चैट कर सकते हैं या फिर इंटरनेट चला सकते हैं। तो ये कुल मिला के ईजी वे में स्पेक्ट्रम होता है। इसको थोड़ा और विजुलाइज अगर आपको करना है तो एक हॉलीवुड में मूवी बनी है ल्यूसी, जिसमें दिखाया गया है कि अर्थ के चारों तरफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होते हैं और कैसे उन रेडिएशन का यूज़ करके हमारे ऑडियो या वीडियो सिग्नल्स एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसमिट होते हैं। So this is what spectrum is. I hope आपको स्पेक्ट्रम और 5G technology क्या होता है समझ में आ गया है। Still if you have any doubt you can always ask in the comment box. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, please subscribe the channel and press the bell icon to get regular updates. और लास्ट में मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूं कि एक्सपर्ट गाइडेंस क्लासेस अपने जीएस फाउंडेशन की और ऑप्शनल के सारे video classes free of cost provide कर रही है। For getting access of those videos you can download Movishala app from Play Store. Play Store से आप मूवीशाला ऐप डाउनलोड करिए, उसमें E G C L two two one seven code enter करिए और वहाँ पर जी एस फाउंडेशन और ऑप्शनल के सारे video classes free of cost available हैं। This is all for today's video. See you next video. Till then, goodbye.